हालो स्टुडेंट्स तो आज हम जो नेक्स्ट रैडिकल जो परफॉर्म करने वाले है वो है असी टेट जिसका फॉर्मूला होता है छी एच्ट्री सी ओ ओ नेगेटिव तो अभी देखो हमारे पास इतने सारे रिएजंट्स रखे हुए और यह सभी रिएजंट्स आज हम दिखाऊंगी और यह यह और यह मैंने इसी पैकट में से एक सॉल्ट निकाला है अब अगर हमें यह पांडाऊट करना है किसमें जो इसे जो साल्ट के साथ निकाला है किया भ्या तो यह तो एक्षटusta li wilde इसके लिए में क्या करती हूं ? Generally जब हम यह करते हैं तो हमें सबसे पहले इसको dilute H2SO4 के साथ react करवाना पड़ता है यह उसके साथ react नहीं होगा उसके बाद में हम इसको concentrated H2SO4 के साथ भी react करवाते हैं जिसमें से vinegar like smell आती है बट यहां पर वीडियो में मुझे आपको vinegar like smell दिखाना पॉसिबल नहीं है तो मैं आपको सिंप्ली इतना ही बताओंगी कि जैसे ही मैं देखो हमने क्या किया हम इंडिकेटरी टेस्ट करते इसके लिए हमने क्या किया सॉल्ट लिया और सॉल्ट में हम क्या पोर करेंगी पों स्टेट्रेट एचरी इस एच डिशॉर जैसे हम इसमें सर्क् физराइच चैत्य च्चाह सूर पोर करेंगे हम जैसे हिसने क्या सॉन्सक्राइच जैसे इस में से ग्यास बंदेधे डिशर l जीश और शैयो कि आब अजल कोन कि जब आप इसमें H2SO4 पोर कर रहे हो उसके बाद में रियाक्षिन इसमें कुछ भी नहीं दिखता है तो हम बहुत बार कन्फ्यूज हो जाते हैं कि क्या यह इसमें अस्रीट है या नहीं है तो इसके लिए क्या है एक ट्रिक होती है हमेशा इसके लिए क्या करना है आपको हम एक पाम टेस्ट परफॉर्म करेंगे ऑल्दो इट इस नोन आज अप कन्फर्मिटरी टेस्ट तो इसके लिए में क्या करती हूं में थोड़ा सा जो है सॉल्ट ऐसे फिंगर्स में लेके हम इसको रब करेंगे एंस्टूडेंट इस सॉल्ट को बेर हैंड से तच करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है बिकाज ऑग्जालिक असेड हमारे टमाटोज में भी होता है ओके सुमने तच करके देखा देन वी विल स्मेल इट इफ इट विल स्मेल लाइक विनेगर देफिनेटली हम ट्राइगे कि उसके कंफर्मेटरी टेस्ट जो है वह हम कर सके तो कंफर् ग्लास में ले सकते है इसको अब जैसे ही हमने सो क्या लिया हमने यहां पर देखो हमने लिया है सौल्ट जो हमारा गीवन है और उसमें हम आड करेंगे ऑक्जालिक आसेड यह क्या है ऑक्जालिक आसेड तो इट यहां पर इस तरीके से में एक छोट थोड़ा सा उक्जालिक acid इसमें add करोंगी ठीक है अब जब oxalic acid add हो चुका है इसमें अब हमें क्या करना है हमें पोर करना है मैंने पहले ही इस टेस्ट्यूब में water लेके रखा हुआ है so I'll be pouring one or two drops of water one or two drops of water in this way मुझे सिर्फ यहां पर paste बनाना है कोई भी solution नहीं बनाना इस तरीके से यह पोर करने के बाद हमने क्या क्या mix किया है salt plus oxalic acid जब आप यह salt plus oxalic acid को इस तरीके से mix करते हैं जब आप इसको mix करने के बाद में आप देखोगे तो it will smell like a vinegar इसकी smell जो है vinegar हमारे घर पे जो सिर्का होता है जो चावमीन में vinegar यूज होता है उसके ही जैसे इसका भी strong smell आना start हो जाएगा और यही confirm करता है presence of acetate ions तो यह हो गया है हमारा palm test अब देखो palm test के लावा और कौन सा test जो है वो हम जो हम perform करके देख सकते हैं तो एक और test होता है तो इसके लिए हम क्या करेंगे एक test tube लेंगे इस test tube में salt add करेंगे and then in that we will be adding water in that we will be adding water to it okay and making a aqueous solution तो देखो मैंने यहां पर एक इसका aqueous solution में इस तरीके से शेक करके properly देखो हमेशा salt जो है वो aqueous solution में properly dissolved होना चाहिए और आपके syllabus में पूरे properly dissolved salt ही दिये हुए है अब क्या करना है आपको कि यह अपने salt ले लिया अब इसमें हम पोर करेंगे neutral fecl3 बेटा यहां पर आप देख सकते हो मैंने सिर्फ fecl3 लिखा हुआ है fecl3 क्या होता है actual में lewis acid होता है और lewis acid को हम क्या करते है उसको NH4OH एड करके हम बनाते उसको neutral fecl3 तो जैसे ही मैं इसमें neutral fecl3 एड करती हूँ it should turn red इसमें red कलर आना चाहिए अगर red कलर आता है तो हम कहेंगे कि yes acid ions are confirmed हम कहेंगे acid ions are confirmed सो आप देख सकते हो देखो आया red color आया okay so यहाँ पर जो है हमारा red coloration आ चुका है और यही acid ions का सबसे बड़ा confirmatory test होता है easily हम इसको समझ सकते हैं अब देखिए यहाँ पर इसको एक और confirmation हम करते हैं और क्या हो जाएगा disappear हो जाएगा तो देखो मैंने dilute HCL लिया है you can see that ठीक है तो हमने dilute HCL लिया and now I am pouring in this तो यहाँ पर देखो इसका color जो है disappear हो चुका है right और यह color disappearance जो होता है यह और शो करता है कि acetate ions are confirmed सो हमने two times two reactions यहां हमने देखी first one is palm test जिसमें palm test में हमने यह watch last use किया है जिसमें oxalic acid use किया second one is neutral ferric chloride आप एक साम में भी इसी तरीके से perform कर सकते I hope आपके आज की class में जो भी पढ़ा है वह आपको समझ में आ गया है so according to these two test we can say that the acetate radicals is radical is there in our salt so let's check let's check so see the name of salt and you can see that it's a barium acetate अब देखिए barium का test कैसे perform करते है वह मैं आपको एक और class में समझाओंगी so thank you students and have a good day ahead